दोस्तों STOPloss STOPloss के बारे में तो सब लोग जानते हैं, लेकिन STOPloss को कैसे फॉलो करते हैं, कैसे इसको इम्प्लीमेंट करते हैं और STOPloss लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। बहुत सारी क्यूरीज आई थी, कमेंट आया था मुझे कि STOPloss के बारे में एक वीडियो बनाइए। तो आज की वीडियो है STOPloss के बारे में। आप पूरी वीडियो देखते हुए जाइएगा तो ही आपको समझ आए समझ में आएगा। बहुत सारे, देखिए मैं ट्रेनिंग देता हूँ तो बहुत सारे लोग ये बोलते हैं कि सर मैं जहाँ पे STOPloss लगाता हूँ वहीं से स्टॉक STOPloss हिट करके वापस ऊपर चला जाता है, तो इस कंडीशन में मुझे STOPloss लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए। बहुत सारी बातें हैं STOPloss के बारे में, तो हम STOPloss पे डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं घनश्याम और आप देख रहे हैं Ghanshyam Tech. तो चलिए हम बात करते हैं आज STOPloss की। देखिए stop loss stop loss stop loss का मतलब ये नहीं होगा था कि आपके लॉस को स्टॉप कर रहा है वो। STOPloss का मतलब हो गया है कि प्रोटेक्शन। देखिए stop loss trader ninety percent trader क्या करते हैं, STOPloss नहीं लगाते हैं, वो प्रॉफिट लगाते हैं। मतलब टारगेट जो रहता है उनका टारगेट रहता है, वो टारगेट प्राइस लगाते हैं, लेकिन STOPloss नहीं लगाते हैं। मैं अपनी वीडियो में हर बार बोलता हूं कि आप STOPloss लगाइए, टारगेट को चलने दीजिए, टारगेट को ऊपर चलने दीजिए, आप STOPloss लगाइए। देखिए जो STOPloss नब्बे परसेंट ट्रेडर ये सोचते हैं STOPloss लगाने का मतलब हो गया कि लॉस, लॉस यानी उनका अहंकार, उनका अपना अहम बोलना कि मैंने यार लॉस कर दिया, मैंने इसमें गलती की है, मैंने इसमें गलत ट्रेड ले लिया है, इसलिए मुझे लॉस लेना पड़ रहा है, मैं लॉस लूंगा ही नहीं। तो वो क्या करते हैं, STOPloss लगाते नहीं। बहुत सारे लोग STOPloss लगाते हैं तो उनकी मेरा STOPloss हिट करके मार्केट ऊपर चला जाता है। यानी जो ब्रोकर होते हैं वो ब्रैकेट ऑर्डर में सारी चीज़ों को देखते रहते हैं कि सबसे ज़्यादा STOPloss कहाँ पे है, उस जगह को वो हिट करके वापस मार्केट या स्टॉक ऊपर की तरफ निकल जाता है। तो दोस्तों बहुत सारी क्यूरीज हैं, बहुत सारे बहुत सारे ह्यूमर्स हैं मार्केट में कि STOPloss लगाना चाहिए, STOPloss नहीं लगाना चाहिए। कुछ लोग STOPloss लगाते हैं, कुछ लोग STOPloss नहीं लगाते हैं। लेकिन देखिए STOPloss, अगर आप एक ट्रेडर हैं और इंट्राडे ट्रेडर हैं, रिटेल ट्रेडर हैं, तो आपको STOPloss लगाना ही चाहिए और STOPloss के साथ में ही आपको काम करना चाहिए। अगर आप STOPloss नहीं लगाते हैं दोस्तों तो ये आपके लिए बहुत बड़ा सेटबैक होगा। तो STOPloss हमेशा फॉलो कीजिए और STOPloss को लगाइए। अब देखिए STOPloss STOPloss का मतलब लोग लॉस से समझते हैं। नहीं दोस्तों, आपको थोड़ी अपनी थिंकिंग चेंज करनी पड़ेगी। स्टॉप STOPloss का मतलब लॉस नहीं होता है, STOPloss का मतलब होता है प्रोटेक्शन। यानी हमारी जो कैपिटल है वो कैप, हमारी कैपिटल को प्रोटेक्ट कर रहा है। आप पहले बातों को समझिए। STOPloss का मतलब लॉस लेना या आपके अहंकार या आपके घमंड के ऊपर नहीं चलना चाहिए। STOPloss की मैं STOPloss दूंगा ही नहीं। STOPloss का मतलब होता है कि हमारे कैपिटल का प्रोटेक्शन। जैसे दोस्तों मान लीजिए हम बाइक चलाते हैं या ड्राइव करते हैं तो हम सीट बेल्ट लगाते हैं। तो सीट बेल्ट लगाने का मतलब ये नहीं होता कि हमारा एक्सीडेंट होगा हर बार। सीट बेल्ट लगाने का मतलब ये होता है कि सेफ्टी है, कभी बाई चांस कुछ हुआ, वर्स्ट के सिनेरियो में कुछ हुआ तो सेफ्टी है। हेलमेट लगाने का मतलब सेफ्टी है हमारे पास, हमारा जो प्रोटेक्शन है वो प्रोटेक्ट हो रहा है। तो उसी तरह STOP LOSS का मतलब प्रोटेक्शन होता है, STOP LOSS का मतलब लॉस नहीं होता। आप इस थिंकिंग को पहले मार्केट से, अपने माइंड से डिस्ट्रॉय कर दीजिए, अपने माइंड से इस चीज़ को आप निकाल दीजिए कि STOP LOSS का मतलब लॉस होता है। STOP LOSS का मतलब होता है प्रोटेक्शन। मार्केट किसी भी सिनेरियो में जाए तो हमारा जो कैपिटल है वो प्रोटेक्ट है, यानी इस लेवल के नीचे हमारा जो कैपिटल है वो प्रोटेक्ट है। यानी हमको एक लॉस पता है कि किसी भी कंडीशन में लॉस मुझे हज़ार रुपये या दो हज़ार का ही होगा, मैंने अगर STOP LOSS लगाया हुआ है तो। अगर मैंने STOP LOSS नहीं लगाया है और कुछ ऐसी अनबिवेयर मार्केट में कुछ ऐसी फ्लक्चुएशन होती है कि मार्केट अगर बहुत तेज़ी से नीचे जाता है तो हमारा जो लॉस, जो हमारी कैपिटल थी शायद वो पच्चीस परसेंट बीस परसेंट डाउन हो जाए। तो दोस्तों फिर उसको रिकवर करना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि अगर आप अभी वन परसेंट का प्रॉफिट ही नहीं बना पा रहे तो पच्चीस परसेंट आप रिकवर कैसे करोगे। तो इसलिए STOP LOSS को कभी भी आप STOP LOSS के साथ में ही ट्रेड कीजिए। STOP LOSS का मतलब होता है प्रोटेक्शन, और प्रोटेक्शन बहुत ज़रूरी है। देखिए हर जगह में प्रोटेक्शन, आप कहीं भी चीज़ें जाते हैं, कुछ अगर ऐसी चीज़ें करते हैं जो आपको नहीं पता है, मतलब आपको पता नहीं कि कब क्या हो जाए वहाँ पर, तो आप उसमें प्रोटेक्शन ले लेते हैं। तो STOP LOSS का मतलब ये हो गया प्रोटेक्शन। अब देखिए नाइन्टी परसेंट लोग टारगेट तो लगाते हैं, STOP LOSS नहीं लगाते हैं। होता क्या है, किसी भी आप ट्रेडर का एक कॉन्ट्रैक्ट नोट जाके देखिए या खुद आप अपना कॉन्ट्रैक्ट नोट देखिए, मैं बोलूँगा आपके दस ट्रेड में से आपके छः ट्रेड सात ट्रेड सही रहते हैं, बिना कुछ किए आपके दस में से सात ट्रेड आपके सही है। लेकिन जो एक ट्रेड या दो ट्रेड का लॉस है वो बहुत बड़ा है। वो बहुत बड़ा इसलिए है कि आप STOP LOSS को लेना ही नहीं जानते हैं। STOP LOSS के पास जब भी आपका STOCKS आता है आप STOP LOSS को नीचे की तरफ कर देते हैं या STOP LOSS को आप लोग हटा लेते हैं, इसलिए आपका लॉस बड़ा हो जाता है। यानी आपने जो छः सात ट्रेड में प्रॉफिट बनाया उसको आप लोग एक ही ट्रेड में देने के लिए, एक ही ट्रेड में आप लोग वो लॉस ले लेते हैं। तो इसलिए STOP LOSS लगाएंगे तो वो प्रोटेक्शन रहेगा कभी भी। और देखिए ट्रेडर, रिटेल ट्रेडर करता है क्या, लॉस तो बड़े बड़े बहुत बड़े बड़े लेता है, वो प्रॉफिट पाँच सौ सात सौ आठ सौ का प्रॉफिट होगा, प्रॉफिट बुक करेगा। देखिए टारगेट का मतलब ये होता है कि टारगेट आप लगा के रखें, ठीक है, टारगेट को आप देखते रहे, ठीक है, लेकिन एक बात समझिए, जो अगर आपका जो ट्रेड सही चल रहा है, ठीक है, जो ट्रेड हमारा गलत है वो तो हमारा STOP LOSS हो जाएगा। अब कौन सा ट्रेड सही होगा कौन सा ट्रेड गलत होगा ये तो आप भी नहीं बता सकते और कोई नहीं बता सकता। तो आपको ये समझना है कि जो ट्रेड हमारा गलत है उसके लिए तो हमने STOP LOSS लगाया हुआ है, लेकिन जो ट्रेड हमारा सही है उसको थोड़ा लंबा चलने दीजिए ट्रेड को। देखिए जो प्रॉफिट हो रहा है, ट्रेडर यही गलती करता है कि जो प्रॉफिटेबल ट्रेड होता है उसको तो फटाक से कट कर लेता है, लेकिन जो लॉस मेकिंग ट्रेडर ट्रेड होता है उसको वो लंबे तरीके से रखता है, यानी उसको देर तक वेट करता है कि मेरा लॉस रिकवर होगा। उसी तरह जिस तरह आप लॉस वाले ट्रेड को रखते हैं, पेशेंस आपके पास रहता है, आप बड़े आराम से बैठे रहते हैं, उसी तरह आप प्रॉफिट वाले ट्रेड को भी रखे रहिए। आप लोग प्रॉफिट वाले ट्रेड में प्रॉफिट तो बहुत जल्दी लेते हैं, लॉस आप लोग जल्दी कट नहीं करते। तो आपको करना ऐसा है कि आज से उल्टा कीजिएगा, लॉस फटाक से बुक कीजिएगा और प्रॉफिट के लिए थोड़ा वेट कीजिए, प्रॉफिट के लिए ट्रेल करते जाइए, STOP LOSS को ट्रेल करते हुए आगे की तरफ निकल जाइए। देखिए हमारा अगर एक बात ध्यान रखिए, अगर आपके तीन ट्रेड खराब रहे और अगर आपका एक ट्रेड भी सही निकला तो वो ट्रेड ही सारा कवर कर देगा। तो आप इस बात का ध्यान रखिए कि प्रॉफिट में हमको जल्दी नहीं करनी, हमको लॉस बुक करने में जल्दी करना है। यानी लॉस जो भी होगा STOPloss हमें फटाक से लेना है। टारगेट को हमको टारगेट हमें जब स्टॉक हमारा चल रहा है ऊपर की तरफ चल रहा है तो उसको चलते देना है, नीचे की तरफ STOPloss को ट्रेल करते हुए ऊपर के लेके चलिए, लेकिन प्रॉफिट वाले ट्रेड को जल्दी से कट मत कीजिए। आप लोग प्रॉफिट वाले ट्रेड में फटाक से प्रॉफिट बुक करते हैं, ये सबसे बड़ी गलती है। तो दोस्तों STOPloss आप बिना कुछ फॉलो, बिना किसी का सोचे समझे आप STOPloss को फॉलो कीजिए। STOPloss हमारा प्रोटेक्शन है। अगर STOPloss कैसे लगाते हैं, कैसे लगाना चाहिए, क्या फॉलो करना चाहिए, क्या क्राइटेरिया होना चाहिए STOPloss का, तो इसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको क्राइटेरिया प्रॉपर STOPloss के बारे में बताऊंगा। वो हमारी अगली वीडियो होगी, वो शायद मैं दो तीन दिन बाद अपलोड करूंगा। तो वो प्रॉपर STOPloss पे होगी कि आपको देखिए STOPloss हमारी स्ट्रेटजी के हिसाब से होना चाहिए, STOPloss हमारे मार्केट कंडीशन के हिसाब से हिसाब से होना चाहिए, STOPloss स्टॉक स्टॉक के हिसाब से होना चाहिए। तो सारी चीज़ें फॉलो करेंगे हम STOPloss की, वो अगली वीडियो में हम फॉलो करेंगे। दोस्तों आगे अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए। दोस्तों कमेंट कीजिए, आपकी जो भी जानकारी रहे कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं उसका रिप्लाई करूंगा या उसके बारे में वीडियो बनाऊंगा। तो आप कमेंट करते रहिए और लाइक करना तो बिल्कुल मत भूलिए। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलते हैं STOPloss की हमारी दूसरी वीडियो, प्रॉपर STOPloss कैसे लगाएंगे, कैसे फॉलो करना चाहिए, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा। तो नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।
Konnichiwa.